जय श्री राधे राधे मित्रों, हर हर महादेव। मित्रों, आज करवा चौथ का शुभ पावन पर्व आ गया है। एक साहूकार के सात लड़के और एक लड़की थी। सेठानी के सहित उसकी बहुओं और बेटी ने करवा चौथ का व्रत रखा था। रात्रि को साहूकार के लड़के भोजन करने लगे तो उन्होंने अपनी बहन से भोजन के लिए कहा। इस पर बहन ने बताया कि आज उसका व्रत है और वो खाना चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही खा सकती हैं। सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जाती। वो दूर पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलने की ओट में रख देता है, जो ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतुर्थी का चांद निकल आया हो। बहन ने अपनी भाभी से भी कहा कि चंद्रमा निकल आया है, चलो हम लोग व्रत को खोल लेते हैं। लेकिन भाभियों ने उसकी बात नहीं मानी और व्रत नहीं खोला। बहन को अपने भाइयों की चतुराई समझ में नहीं आई और उस चांद को देखकर उसे अर्घ दिया और उसने करवा चौथ का व्रत खोल लिया और एक निवाला खा लिया। जैसे ही वो पहला टुकड़ा मुंह में डालती है उसे छींक आ जाती है और जैसे ही दूसरा निवाला वो मुंह में डालती है उसमें बाल निकल आता है। फिर उसने तीसरा निवाला मुंह में डालने के लिए जैसे ही आगे बढ़ाया तभी उसके पति की मृत्यु का समाचार आ जाता है। वो बेहद दुखी हो जाती है, रुदन करने लगती है, रोदन करने लगती है। तभी उसकी भाभी उसे सच्चाई बताती हैं कि हे बहन, उसके साथ ऐसा क्यों हुआ है? व्रत गलत तरीके से तोड़ने के कारण देवता उनसे नाराज हो गए हैं। ये सुनकर वो निश्चय करती है कि वो अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं करेगी और अपने सतीत्व में उन्हें पुनर्जीवन दिलाकर ही रहेगी। शोकातुर होकर वह अपने पति के शव को लेकर एक वर्ष तक बैठी रहती है और उसके ऊपर उगने वाली घास को इकट्ठा करती रहती है। उसने पूरे साल की चतुर्थी को व्रत किया और अगले साल कार्तिक कृष्ण चतुर्थी के दिन आने वाले पूरे करवा चौथ के विधि विधान पूजन को किया, जिसके फलस्वरूप करवा माता और गणेश जी के आशीर्वाद से उसका पति पुनः जीवित हो जाता है। बोलो करवा महारानी की जय, गणेश भगवान की जय, माता पार्वती की जय, भोले भंडारी की जय, बोलो कार्तिकेय महाराज की जय, बोलो सभी देवताओं की जय, बोलो अपने अपने पूर्वजों की जय।
करवा चौथ के व्रत के दिन सूर्योदय से पहले स्नान करें और व्रत का संकल्प लें। पूरे दिन निर्जला व्रत रखें। शाम को भगवान शिव, पार्वती, कार्तिकेय, गणेश और चंद्रमा का पूजन करें। उसके पश्चात लड्डू या जो भी आपसे जिस तरह से आपके पूर्वजों के में परंपरा चली आ रही है उस हिसाब से उनका भोग लगाएं और उन्हें पुष्प अक्षत व दक्षिणा अर्पित करें। विधि विधान से पूजन करें। करवा चौथ की कथा सुनें एवं स्वयं वाचन करें। चंद्रमा के उदय होने पर चंद्रमा का पूजन व उनको अर्घ दें और इसके बाद पति द्वारा पत्नी को पानी पिलाकर व्रत को तोड़ा जाता है। तो मित्रों, ये करवा चौथ के बारे की छोटी सी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हुई हो तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद मित्रों।